अरे यार ये groceries लेने का काम मेरा थोड़ी है। ये मम्मी फिर भी मेरे को मार्केट भेज दी। हद करती है मम्मी। इतना बड़ा गुड्डे का पैकेट मेरे घर में तो पाँच से ज़्यादा बड़ा का पैकेट आया ही नहीं। अरे ये तो वही पार्ले जी वाली बच्ची है क्या? अभी भी छोटी है। जब मैं छोटी थी तभी भी तो ये छोटी ही थी।
क्या
इतने तरह के चावल ये सब देख के तो मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कुछ पल्ले ही नहीं पड़ रहा है। एक काम करती हूँ जो सबसे सस्ता वाला है वही ले लेती हूँ।
साथ में इसको छुपा भी देती हूँ अंदर में।
अरे ये पोहा ये पोहा कौन खरीदता होगा? ये तो गाँव से पोकटिया ही आ जाता है भर भर के।
के
तूर दाल मसूर दाल उड़द दाल मूंग दाल चना दाल इतने तरह के दाल। एक काम करती हूँ ये मिक्स वाला दाल ले लेती हूँ सारे दाल तो इसमें रहेंगे ही। यार ये हर महीने हमारे घर पे बेसन आता है लेकिन मम्मी एक दिन भी पकौड़े तो बनाती नहीं है। तो ये सारे बेसन जाते कहाँ है? हाँ बड़ा लाल मिर्च का पाउडर मंगवाइए। अब समझ में आया कि हमारे घर पे सबको बवासीर क्यों हो रहा है। अरे ये तो वही टूथपेस्ट है ना जिसके अंदर लौंग इलायची नमक तुलसी हल्दी पता नहीं क्या क्या है। यही वाला ले लेती हूँ सबके दांत एकदम चमक जाएँगे। मम्मी ने ये दस किलो वाला आटा लाने को बोला है। ये भी नहीं सोची कि मैं लेके कैसे जाऊँगी। ऑटो से जाऊँगी घर कोई ऑडी से नहीं। ये मम्मी बड़ी चालाक है। बड़ा वाला तेल मंगवाती है सस्ता भी पड़ता है साथ ही साथ डब्बा भी फ्री में मिल जाता है। इतना दिमाग का दही तो कभी मुझे एग्ज़ाम टाइम।